प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे WORKSHEET 13 शुरू और सबसे पहले करेंगे हिंदी का पाठ। तो हम पढ़ रहे हैं पाठ 12, तेंदुए की खबर। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको वीडियो देखनी है जो मैंने आपको भेजी थी कल, जिसमें आपको इस पाठ के बारे में बताया गया है कि इस पाठ में क्या-क्या कहानी है, कैसे कैसे तेंदुए का बच्चा जो है गलती से बस में आ जाता है और फिर वहाँ से निकलता ही नहीं है, उसको इतना अच्छा लगता है बस के अंदर, ठीक है ना। उसके बाद क्या करना है, आपको किताब खोलनी है और किताब में से यह पाठ पढ़ना है। अब उसके बाद हम करेंगे फिर यह वर्कशीट, WORKSHEET 13। तो पहला प्रश्न देखते हैं, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दो। यहाँ 3 प्रश्न हैं, हमें इनके उत्तर देने हैं। बताओ अब जल्दी से आप बताओ, तेंदुए का वह बच्चा कितना बड़ा था? आपने अब कहानी पढ़ ली होगी, है ना। अब आप मुझे ये बताओ कि तेंदुए का बच्चा कितना बड़ा था? 4 महीने का। कितने का था? 4 महीने। तो आप सिर्फ 2 शब्दों में लिखेंगे, 4 महीने का। 3 हो गई है तो चलो 3 शब्दों में लिख देते हैं, 4 महीने का, ठीक है। बोरीवली पार्क कहाँ है? कहाँ है? मुंबई में। तो हम लिखेंगे सिर्फ 2 शब्द, मुंबई में। अखबार में यह खबर कब छपी थी? बारह मार्च को शायद। तो हम लिखेंगे 12 मार्च। ऊपर लिखा हुआ था मुंबई और उसके बाद डेट, तो आपको उसको डेट को एक बार ही दोबारा चेक करना है कि ठीक बोल रही हूँ मैं कि नहीं बोल रही, कि 12 मार्च ही था वो, ठीक है। अब दूसरा प्रश्न देखो, आपने देखा बाघ का बच्चा और तेंदुए का बच्चा दोनों ही डरकर बस के नीचे छिप गए। जब आप डरते हो तो कहाँ कहाँ छिपते हो, लिखो। तो आप बताओ मुझे, आप जब डर जाते हो कि जैसे कि आपने कुछ भी देख लिया, बिल, कुत्ते का बच्चा देख लिया, कुत्ता आपके पीछे पड़ गया, तब घर में आके भागकर कहाँ छिपोगे? हाँ, आप भी बेड के नीचे छुप सकते हो, पलंग के नीचे, या फिर बाथरूम के अंदर छुप सकते हो, या अलमारी के पीछे छुप सकते हो, है ना। तो आप जहाँ छुपते हो वहाँ आपको उस जगह का नाम आपको इधर लिखना है। 3 जगह का नाम लिखेंगे, ठीक है। क्या आपके घर में अखबार आता है? यदि हाँ तो उसका नाम लिखो। बताओ आपके घर में कौन सा अखबार आता है? दैनिक जागरण या फिर दैनिक भास्कर या नव भारत टाइम्स। जो भी आपको अच्छा लगता है अखबार उसका नाम लिख दीजिए। और अखबारों के नाम आपको पता होने चाहिए कि हमारे आसपास जो हैं कौन-कौन से हिंदी के अखबार आते हैं, कौन-कौन से इंग्लिश के अखबार आते हैं, ठीक है। ये जो मैंने नाम बताया ये हिंदी के अखबार थे, और इंग्लिश के अखबारों में क्या आएगा बताओ मुझे? द टाइम्स ऑफ इंडिया और हिंदुस्तान टाइम्स, और तीसरा बताओ द इकोनॉमिक्स टाइम्स, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि हिंदी के अखबार कौन से हैं, इंग्लिश के अखबार कौन से हैं, और उर्दू के अखबारों के बारे में भी पता होना चाहिए, क्योंकि आपको उर्दू आती है, कई बच्चों को उर्दू भी आती है। आपको पता होना चाहिए कि जो उर्दू के अखबार होते हैं उनके कौन-कौन से उर्दू के अखबार हैं और उनके क्या क्या नाम हैं, ठीक है ना? अब चौथा प्रश्न देखो, आपने चिड़ियाघर में कौन कौन से जानवर देखे हैं, उनके नाम लिखो। अब आप चिड़ियाघर गए हो कभी? गए होंगे, या तो स्कूल वाले ही लेकर गए होंगे आपको। नहीं लेकर गए तो ज़रूर लेकर जाएँगे देखना आपको अगले साल में, ठीक है? अभी आप अपने मम्मी पापा को बोल सकते हो कि जब कोरोना ख़त्म हो जाए तो मम्मी पापा हमें चिड़ियाघर लेकर जाना। तो आप वहाँ पे जाके देखोगे कि वहाँ पे बहुत सारे जानवर हैं, ठीक है ना? हमने इंग्लिश के भी एक पार्ट में पढ़ा था कि चिड़ियाघर जो होता है, ज़ू जो होता है, उसमें बहुत सारे जानवर रहते हैं और हम उनको जाके देख सकते हैं। तो आप बताओ मुझे, जो जो बच्चे गए हैं चिड़ियाघर में वो बताओ कि वहाँ पे कौन कौन से जानवर होते हैं। आ, शेर होता है, बाघ होता है और नील गाय होती है, हाथी भी होता है, मगरमच्छ भी होता है और हिरन भी होते हैं वहाँ पर, ठीक है ना? बहुत सारे जानवर होते हैं, बंदर भी होते हैं, आपको लिखने हैं यहाँ पर, ठीक है? कंगारू भी हो, होता है, आपको देखना है वहाँ पर जाकर कि होता है कि नहीं होता है। अगर होता है तो आप लिखना नाम यहाँ पर, अगर नहीं होता तो मत लिखना, ठीक है? नेक्स्ट से देखते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट में है दिए गए चित्र में रंग भरो। यह है एक चिड़ियाघर की फ़ोटो, ठीक है? आप यहाँ से भी देख सकते हो, देखो यहाँ पर जेब्रा भी है, शेर भी है, बाघ भी है, हिप्पोपोटामस भी है, एलिफेंट भी है और टाइगर भी है। तो आपको यहाँ पर कलर करना है, अच्छा सा सुंदर सुंदर कलर करके मुझे अच्छी सी पिक भेजनी है, नहीं तो आप अपनी कॉपी में बना लो ये फ़ोटो, ठीक है।